नवस्कार जी मैं केयन मोर्या और आप देख रहे हैं जैवी खेतिय भियान यह हमारा यूटूब चैनल है चीज़ें अच्छी लगे तो लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए मित्रो आज मैं खड़ा हूँ पंजाब के तरन तरन जिले के पट्टी तहसिल के अं कि नहीं हो रहा है कि उसकी मोटाई लंबाई और इस तरीके से हो तो मैं आपको यह वीडियो दिखाना उचित समझाए इसलिए ये वीडियो बना रहा हूं आए मिलवाते हैं हमारे किसान से हमारे किसानों को बताइए अपने बारे में सासिकाल जी सारे विराप्रावन आज त्रीक जी तेई फर्वरी दो यह रठारा एग और गन्नाय नो पहले पांच साल तो कोज ने पाया रूडी पाई दीजिए एक अरवास्ते गोड़तियार करीदा यहीं फोर कोई खाद नी कोजनी पाई था जी रूडी पाई दीजिए आज हम खड़े हैं 23 फर्वरी 2018 को इसे आज यह हम वीडियो सूट कर रहे हैं मित्रों हो मैं आपको बता हूँ जैसा कि आपने बता है पांच साल पहले से इसमें कोई थाद नहीं डाल रहे हैं और लगातार गन्ना ले रहे हैं लगाता एक गन्ना लगवग रस कितना दे देता है एक गन्ना जेड़ा दास फूट आओ तो दो लीटर देता है तो जेड़ा 15 फूट तैरा कटके विख्या है त्यन लीटर रास निकलता है ठीक है और एक गन्ने की एवरेज वेट यह दी मैं देखू थोड़ा सा बाई सा बताए इस कि गन्ने की वेट क्या होगी graph free 5 पड़ के इवपर हीये 15 किलो का एक गन्ना लगवग 5 किलो का एक गन्ना में चार किलो ही पकडू हूँ और ऐसा गन्ना यदी एक एकड में ख़़ा हो जाए तो सोचिए किसान कितना पैसा कमा सकता है मित्रों ये उनके लिए वो लोग ज़ूर देखे हैं जिनको कहीं न कहीं प्रकिती पे डाउट है कई न कई नेचर पे डाउट है प्रकिती के हवाले इन्हों ने इस खेतों किया केवल गोबर की खाद राली गन्ना बोया और कंटीनियू पांच सालों से ये करते आ रहे हैं उत्पादन आप देखिए गन्ने की लंबाई देखिए मुटाई आप देख लें बिना किसी खाद के इतनी अच्छी मुटाई हुई है और अपने घर खाने के लिए ये अर्गैनिक गुण बनाते हैं ये मैं इसीत रूप से आप सभी को कहूंगा कि आप भी यह दिये वीडियो देख रहे हैं तो पूरे दुनिया वह खिलाने के लिए लेकिन घर खाने के लिए हमारा किसान डाइक्ली आइंडायक्ली अपने बच्चों को अपने हाथों से जहर लाकर करके खिला रहा है जहर बहुत धन्यवाद आपको आप अरगेनिक जार हैं